Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम पढ़ेंगे NCERT class fifth English Marigold unit two team work का question answers. तो इसे पढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से NCERT the mind को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और पास में दिए गए bell icon को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड सारे वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। और अगर आपने अभी तक teamwork चैप्टर नहीं पढ़ा है तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से निकाल के भी इसे पढ़ सकते हैं। तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो हम सबसे पहले न्यू वर्ड से देख लेते हैं। तो देखिए न्यू वर्ड्स में क्या है कि teamwork. teamwork यानी कि combined effort of a group, यानी कि एक साथ मिलके कंबाइंड होके ग्रुप में काम करना, उसे हम teamwork कहेंगे। उसके बाद है हुप। तो वुडन और iron ring turned along by child. तो देखिए ये जो होता है ना, ये वुडन यानी लकड़ी और लोहे का बना हुआ एक रिंग होता है, एक छल्ला होता है। देखिए ये होता है जिसमें कि बच्चे जो है ना जब बास्केटबॉल खेलते हैं तो इसमें बास्केटबॉल इसमें फेंकते हैं, इसमें डालते हैं, तो इसे हम कहते हैं हुप। उसके बाद है कि पासेस। तो मूव ऑनवर्ड यानी कि पास करना, आगे बढ़ाना। जो पासेस होता है ना तो वो होता है आगे बढ़ाना। रिले रेस। अब रिले रेस देखिए, race between teams of which each person does part of the distance. अब देखिए ये जो होता है ना, जो रिले रेस होता है तो ये एक रेस होता है यानी कि टीम के बीच, यानी जो टीम होता है ना, जैसे कि ये है रिले रेस, आप ये देख रहे हैं ना जैसे कि ये हो रहा है। और इसमें क्या होता है, इसमें जैसे कि 500 मीटर्स में एक रेस होता है या जितने भी मीटर में होता है तो उसमें डिस्टेंस डिस्टेंस में जैसे कि ये लंबा जैसे डिस्टेंस है, इतना बड़ा जैसे कि रेस हो रहा है, लंबा रेस, इसमें एक को यहाँ पे खड़े कर दिया जाता है, एक को यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, इस तरह से जो है ना बच्चे को खड़े कर दिया जाता है और उसमें रेस होता है। तो जैसे कि उसके बाद इसमें बैटन होता है, तो एक बच्चा जो है यहाँ से बैटन लेके जाएगा और ये यहाँ पे जाके इसे दे देगा, और ये सेकंड वाला जो ये, ये जो बच्चा है ये उसके बाद ये लेके जाएगा, ये थर्ड नंबर इसको दे देगा, वो वहीं रुक जाएगा। फिर ये वाला जो है ये बैटन लेके ये आगे बढ़ेगा, इसी तरह से ये आगे बढ़ते रहेगा, ऐसे करके लास्ट तक पहुंच जाएगा। तो ये डिस्टेंस जो होता है ना, डिस्टेंस यहाँ पे रख के उसके बाद ये रेस होता है, रिले रेस, तो इसे हम रिले रेस कहते हैं। उसके बाद है कि बैटन, तो शॉर्ट ट्यूब और stick carried in relay race. तो देखिए जो रिले रेस होता है तो उसमें एक शॉर्ट स्टिक जो होता है ना वो कैरी किया जाता है। तो देखिए ये जैसे है उसे हम बैटन कहेंगे। तो ये देखिए रिले रेस जब होता है ना तो यही वाला स्टिक लेके आगे बढ़ता है और यही आगे बढ़ाया जाता है, यही वाला स्टिक आगे बढ़ाया जाता है जिसे हम बैटन कहते हैं।
ठीक है? तो ये इस तरह से आप न्यू वर्ड्स आपने सीख लिया। उसके बाद देखिए अब हम क्वेश्चन आंसर्स करते हैं। तो देखिए कंप्लीट द फॉलोइंग सेंटेंसेस. अब देखिए इस सेंटेंस को कंप्लीट करना है। If nobody passes the ball in a basketball game then you can't shoot. तो ये जो है ना पोएम में आया हुआ था, तो ये पोएम से ही लिया गया है और इसे आपको कंप्लीट करना है। उसके बाद क्या होगा, in a relay race if no one passes the baton then the race can't go on. इसके बाद फिर देखिए name the team members needed for the following. अब देखिए इसमें आपको ना टीम मेंबर का यानी कि जो हम लोग खेल खेलते जो हैं, गेम खेलते हैं, उसमें कितने मेंबर्स का ज़रूरत होता है, टीम में कितने मेंबर्स का कौन-कौन चाहिए, तो वो बताना है। तो देखिए टू प्ले क्रिकेट, जब हम क्रिकेट खेलते हैं तो to play, play cricket we need किसका, बैट्समैन, बॉलर्स, फील्डर्स और कोचेस, तो इसका ज़रूरत होता है, ठीक है, क्रिकेट में। उसके बाद है to make a film we need, तो हमें फिल्म बनाने में किसकी ज़रूरत पड़ती है, तो देखिए एक प्रोड्यूसर होता है, प्रोड्यूसर्स, डायरेक्टर्स, एक्टर्स और कैमरामैन, इतने का ज़रूरत होता है। उसके बाद फिर देखिए to run a good school we need, अब एक स्कूल चलाने के लिए किसका किसका ज़रूरत पड़ता है, तो देखिए टीचर्स, टीचर्स होना चाहिए, प्रिंसिपल होना चाहिए, स्टूडेंट्स होना चाहिए, तभी एक स्कूल जो है ना वो आगे बढ़ेगा, वो चलेगा, ठीक है। उसके बाद to run a restaurant we need, अब एक रेस्टोरेंट को चलाने के लिए किसकी ज़रूरत पड़ेगी, तो एक शेफ होना चाहिए, फिनांस मैनेजर होना चाहिए, वेटर्स होना चाहिए। तो इस तरह से रेस्टोरेंट के लिए ये सब चाहिए। उसके बाद देखिए अब ये एक पोएम है, समझे। उसके बाद देखिए for want of a nail, तो एक नेल की, नेल की मांग करना, नेल की चाह करना, तो ये क्या हो गया, तो एक ये पोएम है। For want of a nail the shoes was lost. तो देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है, for want of a nail the shoe was lost, यानी कि कील के अभाव में जूता खो गया। For want of a shoe the horse was lost, अब जूते के अभाव में घोड़ा खो गया। For want of a horse the rider was lost, अब घोड़े के अभाव में राइडर खो गया। For want of a rider the battle was lost, अब देखिए एक राइडर के अभाव में युद्ध खो गया, यानी कि लड़ाई खो गया। For want of a battle the kingdom was lost, अब एक युद्ध के अभाव में क्या हुआ, किंगडम खो गया, यानी कि साम्राज्य खो गया।
And all for the want of a horse shoe nail. और ये सारे किसके अभाव में हुआ? सिर्फ एक कील के अभाव में हुआ, हॉर्स शू नेल के अभाव में। ठीक है, तो ये बस एक छोटा सा पोएम था। उसके बाद देखिए कि now make three more questions and answers from the poem teamwork. अब देखिए इसमें आपको question answers बनाने हैं। तो इसमें देखिए क्या है आपका कि how was the kingdom lost. तो किंगडम कैसे खो गया? The kingdom was lost because the battle could not be fought. तो किंगडम कैसे खो गया? जो साम्राज्य था वो कैसे खो गया? क्योंकि battle could not be fought, क्योंकि बैटल युद्ध जो है ना वो नहीं लड़ाई नहीं लड़ा जा रहा था। अगर लड़ाई नहीं अगर होगा तो किंगडम कैसे रहेगा, इसलिए किंगडम खो गया। उसके बाद देखिए how was the shoe lost. तो जूता कैसे खो गया, कैसे खो गया था? The shoe was lost because of the nail. तो किसके अभाव में? कील के अभाव में जूता खो गया। How was the battle lost. तो युद्ध लड़ाई कैसे खो गया? तो the battle was lost because there was no rider. तो बैटल इसलिए जो है ना खो गया क्योंकि वहाँ पे कोई राइडर नहीं था, कोई लड़ाई करने वाला यानी कि नहीं था, राइडर नहीं था, तो इसलिए जो है ना बैटल खो गया। उसके बाद है फिर कि what can we share with teamwork. तो देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है कि हम लोग teamwork के साथ क्या शेयर कर सकते हैं। तो क्या करेंगे? We can share joy with teamwork. तो हम लोग क्या करेंगे? जॉय को शेयर करेंगे। उसके बाद देखिए what can teamwork do. तो teamwork क्या कर सकता है? तो teamwork can make our dream work come true. तो teamwork क्या कर सकता है? हमारे सपने को साकार कर सकता है, सच कर सकता है। Where should we put our eyes on. तो हमारे जो है ना आइज़ वो कहाँ रहना चाहिए? तो we should put our eyes on a common goal. तो हमारा जो आइज़ है ना वो एक कॉमन गोल पे रहना चाहिए। ठीक है, तो ये देखिए आपका चैप्टर ये कंप्लीट हो चुका है, क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट हो चुका है। तो आपको कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए, और अच्छा लगा हो आपको मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरे सारे वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। और आपको कहीं भी समझने में प्रॉब्लम हो रही हो तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.